हेलो दोस्तों, welcome to the series of artificial intelligence and soft computing. और आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं अबाउट learning based agents. तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए and press the bell icon to get updates of all the upcoming videos. Artificial intelligence में learning agent एक ऐसे टाइप का agent है जो अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस से सीखता है, या फिर मैं ये कहूँ कि उसमें लर्निंग कैपेबिलिटीज होती हैं। तो जब शुरुआत में learning agent को एक बेसिक नॉलेज जो सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है उतनी नॉलेज फीड की जाती है, उसके बाद जब वो एक्शंस परफॉर्म करता है तो हर एक एक्शन परफॉर्म करने के बाद वो कुछ ना कुछ सीखता है और अपने उस लर्निंग से वो नए एक्शंस परफॉर्म करता है, वो एक नया नॉलेज बेस रेडी करता है। That's why the name is learning agent. वो अपने हर एक मिस्टेक से सीखता है। मुझे लगता है कि हम ह्यूमंस को भी इनसे कुछ सीखना चाहिए। तो आइए अब समझते हैं कंपोनेंट्स ऑफ learning agent. तो learning agent के मेनली फोर कंसेप्चुअल कंपोनेंट्स होते हैं, जो कि है learning element, critic, performance element और प्रॉब्लम जनरेटर। तो learning element is responsible for improvements by learning from the environment. जो भी वो एनवायरनमेंट से सीखता है उसके अकॉर्डिंग वो चेंजेस लाता है अपने एक्शंस में। क्रिटिक आप समझ लीजिए कि एक तरह का, का फीडबैक सिस्टम है जो हमें हर बार हमारी मिस्टेक का रियलाइजेशन करवाता है, या फिर agent को उसके मिस्टेक का रियलाइजेशन करवाता है और बोलता है कि यहाँ पे तुम्हें ये करना चाहिए, तुम्हारा परफॉर्मेंस मेजर बेटर हो सकता था, तुम्हारा आउटपुट जो था वो और बेटर आ सकता था। तो ये सारी चीज़ें, ये सारे फीडबैक क्रिटिक का काम है। So learning element takes feedback from critic which describes how well the agent is doing with respect to a fixed performance standard. एक परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड है जो कि उम्मीद है, आउटपुट की जितनी उम्मीद है उससे, उसको जब agent सेटिस्फाई नहीं करता है तो क्रिटिक उसे बताता है कि ये तुम्हारा परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड है और तुमने ये परफॉर्म किया है, एज इन ये कंपैरिजन है, ये डिफरेंस है तुम्हारे एक्शन और एक्चुअल परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड जो तुमसे उम्मीद की जा रही है उसके बीच में। अब आ जाते हैं परफॉर्मेंस एलिमेंट पे। तो performance element is responsible for taking external action, as in जो एनवायरनमेंट में एक्शन होगा उसको एग्जीक्यूट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी परफॉर्मेंस एलिमेंट की होती है। Now last but not the least, problem generator. Problem generator एक ऐसा कंपोनेंट है जो एक्शन सजेस्ट करता है, जिसके वजह से एक नए इंफॉर्मेटिव एक्सपीरियंसेस आ सकते हैं वापस agent के पास और उनसे भी वो कुछ सीख सकता है। तो बेसिकली जब लर्निंग एलिमेंट से प्रॉब्लम जनरेटर को इनपुट मिलता है तो उसे रियलाइज होता है कि हाँ भाई यहाँ पे गलती कर दी थी, यहाँ पे ऐसे एक्ट नहीं करना चाहिए था, कुछ अलग तरीके से एक्ट करना चाहिए था, तो शायद परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड से मैच हो जाता, जो मुझसे उम्मीद की जा रही है मैं उस पर खरा उतर पाता। तो फिर वो सारा डेटा कलेक्ट करके वापस एक एक्शन परफॉर्म करने की कोशिश करता है जो थोड़ा और एक्सपीरियंसेस के साथ होता है। एंड ऑब्वियसली वो एक्शन परफॉर्म करने के बाद उसे अगेन कुछ सीखने को मिलता है via the critic and the learning element. So this process goes on till the time when ideal state is achieve, कि तब जब agent को कुछ भी नया लर्न करने की जरूरत नहीं, जो कि पॉसिबल नहीं है आइडियल स्टेट अचीव करना। सो एज इन ये agent ऐसा है जो हमेशा अपनी गलतियों से सीखते जाता है और हर बार बेटर बनते जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं agent है, एनवायरनमेंट है। तो agent में क्या क्या चीजें प्रेजेंट है, we have critic, we have learning element, we have performance element and we have the problem generator. तो सबसे पहले बात करते हैं क्रिटिक की, जो, अ, हमारे agent को उसकी मिस्टेक का रिलेशन करवाता है, क्योंकि क्रिटिक के पास है परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड, एज इन क्या एक्चुअल उम्मीद हमारे agent से की जा रही है। अगर मैं एग्जांपल के तौर पे बात करूँ तो सपोज आपसे उम्मीद की जा रही है कि आप 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाए और आपने लाए 70 मार्क्स। तो अब ये जो क्रिटिक है वो आपको बताएगा कि देखो भाई 30 मार्क्स की गलती तुमने कर दी है, ये तुम्हारी मिस्टेक है, तुम इस पे ध्यान दो क्योंकि तुमसे उम्मीद की जा रही है कि तुम बेस्ट आउटकम दो, तुम 100% मार्क्स लाओ और तुमने 30 मार्क्स यहाँ पे लूज कर दिए, तो क्यों लूज किए हैं वो समझो। तो ये फीडबैक दिया क्रिटिक ने। क्रिटिक ने फीडबैक इसको दिया, लर्निंग एलिमेंट को दिया। अब लर्निंग एलिमेंट इस चीज को समझता है कि हाँ भाई ये गलती हुई है, ये मिस्टेक्स को, अ, समझता है and then accordingly performance element में चेंजेस लाता है। जो भी चेंजेस हैं वो परफॉर्मेंस एलिमेंट को इन्फॉर्म करता है कि भाई ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए था, हमको कुछ इस तरह से एग्जीक्यूट करना चाहिए था पर्टिकुलर एक्शन को ताकि हमारा परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड मैच हो पाता। Also at the same time learning element जो लर्निंग गोल्स है वो प्रॉब्लम जनरेटर को सेंड करता है कि ये हमने आज सीखा है वाया क्रिटिक। क्रिटिक की मदद से जब तुमने एक्शन परफॉर्म किया तो क्रिटिक की मदद से हमको ये पता चला कि ये हमारे लर्निंग गोल्स हैं आज के, और उसके अकॉर्डिंग ये जो लर्निंग गोल्स है ये प्रॉब्लम जनरेटर लेता है और फिर इन पे वापस एक्सपेरिमेंट करता है with the help of performance element, because performance element is the external factor, जैसा कि मैंने कहा था कि वही है जो एनवायरनमेंट के साथ एक्ट करता है, उसके पास ही है एक्चुएटर्स, उसके पास ही है सेंसर्स, सेंसर्स के थ्रू वो सेंस करता है, इफेक्टर्स के थ्रू वो रिएक्ट करता है, वो एक्शन लेता है in the environment. So this is how the entire process works of the learning based agent. So I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा so please like, share and subscribe to the channel. Thank you so much.